हर्याना रोडवेज का ऐसा रूट जिसपे अगर सवारी हर्याना रोडवेज की बस में एक बार चली गई तो वापिस हर्याना रोडवेज की बस में यी वापिस आती है किसी और स्टेट की बस में नहीं बैठती हर्याना रोडविस दिल्ली डिपोगी दो बस हैं जो लखनों के लिए चलती है जिन यात्रियों को दिल्ली से लखनों वाया हापपुड बाइपास गजरोला, मुरादाबाद, रामपूर, बरेली, साहजापूर, सितापूर सिधोली के रास्ते यात्रा करनी है वो इन बसों में बैठ सकता है दिल्ली ISBT आनंद विहार के बूथ नंबर 89 से हर्याना रोडविस दिल्ली डिपोगी दो बसें चलती है लखनों के लिए दिल्ली ISBT आनंद विहार से पहली बस का समय है सुबह 7 बजगे 35 मिनट का और दुसरी बस का समय है सड़े 8 बज़े सुबह ब्रीजगाट गडगंगा से इन बसों का समय है सुबह 10 बज़े और 11 बज़े मुरादाबाद बाइपास से इन बसों का समय है सुबह 11 बजे और दो फैर के 12 बजे रामपूर से इन बसों का समय है सुबह 11 बज के 45 मिनिट पे और दूसरी बस का समय है 12 बज के 40 मिनिट पे दो फैर को बरेली सैटलाइट से पहली बस का समय है एक बज़ के तीस मिनिट पे दो फैर को और दूसरी बस का समय है दो बज़ के तीस मिनिट पे दो फैर को और साजापूर बाइपास से इन बसों का समय है तीन बज़ के तीस मिनिट पे दो फैर को और सड़े चार बजे दो फैर को सितापूर बस्टैंड से लखनौ के लिए पहली बस का समय है साम के पांच बजे और दूसरी बस का समय है शाम को दिल्ली ISBT आनंद वियार के बूथ नमबर 19 से तो चलती है लखनौ के लिए बस है और 84 से चलती है ब्रेली के लिए बसें और लखनौ के कैसरबाग बस्टैंड के बूथ नमबर 2 से चलती है दिल्ली के लिए बसें कैसरबाग से दिल्ली के लिए पहली बस का समय है सुबह सड़े 4 बजे और दूसरी बस का समय है सड़े 5 बजे सितापूर से दिल्ली के लिए पहली बस का समय है 6 बजे और दूसरी बस का समय है 7 बजे सुबए साहजापूर से इन बसों का समय है 7 बजे और 8 बजे सुबए रामपूर से सुबए 11 बजे और 12 बजे दो फैर को मुरादाबाद बाइपास से पहली बस का समय है बारा बज़के दस मिनिट पे दो फैरको और दूसरी बस का समय है एक बज़के दस मिनिट पे ब्रीज गाट गडगंगा से इन बसों का समय है 1.15 बजब के 15 मिनिट पे दो फैरको और 2.15 बजब के 15 मिनिट पे दो फैरको और इंकी टाइमिन है 3.4 बजबे और 3.50 बजबे दो बजब से चलती है ऐसा क्यों है इसके दो रीजन है पहला रीजन है अपनी हर्याना रोडवेज की बसों का किराया अन्य स्टेट की बस से कम है दिल्ली से लखनव हर्याना रोडवेज का किराया है 620 रुपे और उत्रप्रदेश की बस का किराया है 645 से 650 रुपे तो इसी साब से अधर स्टेट का ज्यादा है हमारी हर्याना रोडवेज की बसों की क्वालिटी भी अधर स्टेट से बहुत ज्यादा बहतर है और दूसरा रीजन यह है अगर हर्याना रोडवेज की कोई बस 10 गंटे में ट्राइवल कर जाती है किसी रूट पे तो अन्य दूसरे जैसे की युग प्यूत्तर प्रदेश की बस हैं 14 से 15 गंटे लगा दती है तो यह दो रिजन है पहला रिजन है कि राय की बच्चत होती है और दूसरा रिजन है का टाइं की बच्चत होती अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक कर देना शेयर कर देना और होसके तो सब्सक्राइब कर देना तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत नवाद राम राम